हो जाइए तैयार मैच के सवाल पर करने करारा प्रहार और तैयार है आपके लिए अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन Bihar और मैं चंदन आप सभी का करता हूँ अभिनंदन और बना रहे हमारा आपका Bihar Adda twenty four seven के साथ प्यार भरा बंधन। तो चलिए आज के सेशन की हम लोग शुरुआत करें और बात करेंगे हम लोग सर <clears throat> रिलेटिव स्पीड पे हम लोग चर्चा कर रहे थे कि रिलेटिव स्पीड के सवाल को हम लोग कैसे बनाते हैं, है ना। इसके बेसिक कंसेप्ट पे चर्चा हो चुकी थी, इसके बेसिक कंसेप्ट पे चर्चा हो चुकी थी। तो बढ़ते हैं, चलिए। चलिए तो रिलेटिव स्पीड के कंसेप्ट पे चर्चा करते हैं, ठीक है ना। सभी लोग आगे फटाफट। तो रिलेटिव स्पीड पे हम लोग कल बात कर लिए थे कि जब when to, जब एक ही टाइम पे दो स्पीड काम करता है तो उसका कैलकुलेशन हम लोग रिलेटिव स्पीड से करते हैं, ठीक है ना। उसका कैलकुलेशन हम लोग रिलेटिव स्पीड से करते हैं, ठीक है ना। और दूसरा क्या था कि जब आ, मतलब जब दोनों स्पीड सेम डायरेक्शन में काम करता है तो स्पीड को घटा देते हैं, और जब दोनों स्पीड अपोजिट डायरेक्शन में काम करता है तो स्पीड को क्या कर देते हैं, जोड़ देते हैं, ठीक है। ये बात पे चर्चा हो गई थी, क्लियर है ना? यहाँ तक के कोई दिक्कत तो नहीं है, यहाँ तक के कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है ना साहब। तो आगे बढ़ते हैं। <clears throat> तो देखिएगा अब यहाँ पे देखिए कि आ, सवाल स्क्रीन पर है। कहता है कि रामावतार भैया और कमला भौजी एक दूसरे से मिलने के लिए <laughs> जो है वो पटना और गया से एक दूसरे की ओर एक दूसरे की ओर क्रमशः 40 किलोमीटर पर आवर और 60 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से चलना शुरू करते हैं, ठीक है ना। यदि पटना और गया के बीच की दूरी 400 किलोमीटर है तो बताइए कि कितने घंटे के बाद वे दोनों एक दूसरे से क्या होंगे, मिलेंगे। वे दोनों एक दूसरे से मिलेंगे कितने घंटे के बाद।
ठीक है? अब सूत के पढ़िएगा तो समझ में नहीं आएगा। उठ के बैठ जाइए, ठीक ना? और कॉपी कलम ले लीजिए। सुतल सुतल देख रहा है, जैसे सिनेमा है। अब महाराज, उठ के बैठिए। अब देखिए, ये पटना है सर और ये आपका गया है। इसके बीच की जो दूरी है वो आपकी कितनी है सर? तो 400 किलोमीटर है। ठीक है? एक रामावतार भैया इधर से इनको कोई जल्दीबाजी नहीं है, बेचारे 40 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से जा रहे हैं। इधर से गया से भौजी आ रही है 60 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से। पूछा कितने घंटे के बाद वे दोनों आपस में मिलेंगे? ठीक है ना? तो कितने घंटे के बाद मिलेंगे? तो देखिएगा सर तो टाइम निकालना है तो टाइम बराबर क्या होता है? Distance upon speed. Distance upon speed, ठीक है ना? तो डिस्टेंस अपॉन स्पीड, डिस्टेंस कितना है? तो आप कहेंगे 400। स्पीड कितना है? तो 40 प्लस 60 यानी कितना? तो आप कहेंगे 100। अपोजिट डायरेक्शन है, अपोजिट डायरेक्शन है तो जुड़ जाएगा, तो आप कहेंगे सर कितने घंटे के बाद मिलेंगे? तो चार घंटे के बाद मिलेंगे। ठीक है, कह रहा है सर आपको कैसे पता चला कि सो के पढ़ रहा हूँ? अरे आप ही नहीं है, बहुत सारे लोग हैं, ठीक है, नाम नहीं ले रहे हैं हम, ठीक है ना, नाम नहीं ले रहे हैं कि बेइज्जती हो जाएगा, ठीक है, खाली हम इंतजार कर रहे हैं कि वही बच्चा खाली कह दे कि मतलब रिपीट कर दीजिए, तब हम उसको सुनाएँगे, तब हम उसको सुनाएँगे, इसलिए नाम नहीं ले रहे हैं, ठीक है ना। चलिए अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। अब देखिए क्या है कि पति पत्नी में झगड़ा होने के कारण पांच किलोमीटर पर आवर के स्पीड से पति लंदन की ओर भागता है, ठीक है, लंदन की ओर भागता है, पत्नी उसका पीछा चार किलोमीटर पर आवर के स्पीड से करती है। तो बताइए कि पांच घंटे के बाद उनके बीच कितनी दूरी का फासला होगा यदि वे समान समय पर चलना शुरू करते हैं, ठीक है ना, यदि वे <clears throat> समान समय पे चलना शुरू करते हैं। अब यहाँ पे देखिए सर, पति पत्नी में झगड़ा हो गया, पति भाग गया लंदन की ओर पांच किलोमीटर पर आवर के स्पीड से। जैसे ही भाग रहे थे, कहे पति कि लंदन की ओर भाग रहे हैं, बगल में पड़ोसन गाना बजा रही थी कि लंदन से लाएंगे, है ना। पत्नी तुरंत एकदम पीछा करती है रिरियाल के आगे, माई तो सौतन ले आवेगा, ठीक है, तुरंत पीछा करती है, ठीक है ना, तुरंत पीछा करती है। तो पूछा है पांच घंटे के बाद उनके बीच कितनी दूरी का फासला होगा। तो देखिए पति भाग रहे हैं पांच के स्पीड से, ठीक है ना, अब पत्नी पीछा कर रही है चार के स्पीड से, ए जी लौट जा जी, है ना। तो सेम डायरेक्शन में स्पीड क्या हो जाएगा सर, घट जाएगा। तो स्पीड घट के क्या हो जाएगा, एक किलोमीटर पर आवर। पूछा है कि पांच घंटे के बाद उनके बीच कितनी दूरी का फासला होगा, तो एक गुना पांच यानी कितना, तो पांच किलोमीटर। कितने का फासला होगा, पांच किलोमीटर का, और ऑप्शन नहीं है।
ऑप्शन नहीं है, ठीक है ना? है ना, ऑप्शन नहीं है और ऑप्शन नहीं है तो आंसर क्या हो जाएगा? पाँच किलोमीटर, और पाँच kilometre will be correct answer. पाँच किलोमीटर आपके सवाल का उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? पाँच किलोमीटर आपके सवाल का उत्तर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए। अब ये कन्वर्जन ऑफ़ स्पीड की बात कर ले तो आप लोग को कल ही बताए थे कि एवरेज किलोमीटर पर आवर से मीटर पर सेकंड में कन्वर्ट करने के लिए मीटर पर सेकंड में, ये तो बताने लायक चीज़ है नहीं। ये तो आप लोग कैसे घट गया, आई गे मैया कैसे घट गया, ठीक है, कैसे घट गया तो, तो कल है ना बताए थे, कहाँ थे? यहाँ सवाल पे आइए, ठीक है ना। करा एक कार 20 घंटे में 630 किलोमीटर की दूरी तय करती है। कहता है मीटर पर सेकंड में स्पीड का गणना कीजिए, मीटर पर सेकंड में स्पीड का गणना कीजिए, ठीक है, मीटर पर सेकंड में स्पीड का गणना कीजिए, ठीक है। <clears throat> तो आप देखिएगा सर, 630 किलोमीटर की दूरी 20 घंटे में ट्रेवल करता है। अब इसको मीटर पर सेकंड में बदलना है, पांच बटा अठारह से कन्वर्ट कर दीजिए, काटा पीटी कर दीजिए, उत्तर हो जाएगा। काटा पीटी कर दीजिए, उत्तर हो जाएगा। नक सुना नक सुना कट गया। अब सात नमा तिरसठ, दो नमा अठारह, सात पचे पैंतीस, पैंतीस बटा चार, पैंतीस बटा चार यानी आठ चौके बत्तीस बचा तीन, आठ दशमलव सात पांच, आठ दशमलव सात पांच आपके सवाल का उत्तर। आठ दशमलव सात पांच आपके सवाल का क्या हो जाएगा सर? उत्तर हो जाएगा। आठ दशमलव सात पांच आपके सवाल का उत्तर हो जाएगा। क्लियर है? किसी को कोई दिक्कत यहां तक में नहीं होना चाहिए, किसी को कोई दिक्कत यहां तक में नहीं होना चाहिए, ठीक है। अब आगे, अब ये सब सवाल आप लोग के लिए, सारा कंसेप्ट टाइम एंड डिस्टेंस का निकल चुका है ना, सारा कंसेप्ट टाइम एंड डिस्टेंस का निकल चुका है, ठीक है। अब सवाल है, अब इस सवाल के साथ प्रहार करिए और बनाने का प्रयास करिए। अब ये सवाल है, ये सबका उत्तर करिए। सौरभ सुमन जी, उस टाइप का सवाल और आगे मिलेगा, और आगे मिलेगा। अभी तक के बेसिक चल रहा था, यहाँ से प्रैक्टिस सेशन शुरू हुआ है, अब यहाँ से आप लोग को बनाना है। अरे मोबाइल देख के पढ़ो न रहे तो ऊपर को ताक रहा है, बोले यही सब न कहते बीएड के लिए सीटेट पास है, भला बताइए तनी सा। क्लास इधर चल रहा है तो ताक रहा है ऊपर, बने इधर पढ़ भी रहा है, उन्हें बतिया भी रहा है।
अरे प्लेटफार्म प्लेटफार्म ट्रेन में पढ़ाएँगे भैया, ये अभी टाइम एंड डिस्टेंस चल रहा है, वो ट्रेन में पढ़ाएँगे, नाव तैराएँगे, बोट एंड स्ट्रीम में, अभी काहे परेशान हैं? ठीक है, अभी काहे परेशान है, वो सब पढ़ाएँगे, अभी परेशान मत होइए। कहता है एक आदमी आधी दूरी 10 किलोमीटर प्रति घंटा के चाल से आगे की आधी दूरी 15 किलोमीटर पर आवर के चाल से तय करता है, तो पूरी यात्रा में उसकी औसत चाल ज्ञात करनी है कि पूरी यात्रा में औसत चाल क्या हो जाएगी, पूरी यात्रा में औसत चाल क्या हो जाएगी, ये आपसे पूछा है। तो देखिए बस वही चीज है कि आधा दूरी 10 के स्पीड से, आधा दूरी 15 के स्पीड से, एवरेज स्पीड निकालना है, दो गुना चालों का गुणनफल। अब कोई पूछना मत कि कैसे फार्मूला लगा रहे हैं, हम कहेंगे ठीक है। अब यहाँ पे तीन पचे पंद्रह, पांच पचे पच्चीस, पांच दूनी के दस, तीन दूनी के छह, छह दूनी के कितना, तो बारह किलोमीटर पर आवर। पूरी यात्रा में औसत चाल कितना जी, तो बारह किलोमीटर पर आवर। देखिए साढ़े बारह ला रहे हैं, हाँ देख रहे हैं, देख रहे हो ना विनोद, साढ़े बारह ला रहा है उत्तर, हैं ठीक है। कहते कहते थेथर हो गए, बैठ के पढ़े कर रहे हैं तो और ये तकिया लेके अड़ गया है। हक, कैसे तैयारी कंपटीशन देते ये सब की तो, ये भगवान। ठीक है, अगला सवाल स्क्रीन पर है। कहता है मंगरुआ अपना ससुराल 18 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से जाता है तथा वापस 12 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से आता है। पूरी यात्रा में पांच घंटे का समय लगा है, तो ज्ञात करिए कि उसके घर से ससुराल की दूरी कितनी है। ठीक है ना, घर से ससुराल की दूरी कितनी है। ठीक है, अब देखिए वो कह रहा है ना कि सर तुक्का मार रहे हैं। अच्छा ये बताइए पूजा जी, पूजा जी आप तो पुराना कैंडिडेट है, क्या ऑडियो वीडियो ऑन होता था कि नहीं होता था, ये बताओ, तुम ही पहले बताओ, आप तो पुराना कैंडिडेट है, ऑडियो वीडियो ऑन होता था कि नहीं पहले? देखना पूजवा कमेंट करेगी, ठीक है। हाँ होता था, देखिए रिंकी जी भी कर रहे हैं, होता था, इस बार भी करवा देते, उसी पर काम चल रहा है, ठीक है, उसी पर काम चल रहा है। अब एकाएक सारा लोड दे देंगे तो गड़बड़ा जाएगा, अभी बनवे हुआ है, अभी हम देख पा रहे हैं, ठीक है ना, वो भी अभी पूरा नहीं दिख रहा है, पूरा नहीं दिख रहा है, लेकिन वो क्या होगा ना कि जब <clears throat> जब जो है क्या कि पूरी तरह से ये वर्क करने लगेगा तो चालू हो जाएगा।
ठीक है ना, पूरी तरह से वर्क करने लगेगा। अब देखो है क्या कि आ, सब इनेबल भी तो नहीं रखते हैं ना, जैसे आ, होता क्या है कि जैसे कोई भी ऐप्स वगैरह डाउनलोड करते हैं तो इनेबल माँगता है, मतलब फ़ाइल एक्सेस, कैमरा तैमरा this that, तो इनेबल जो रखते हैं उनका ऑन है, जिनका नहीं है उनका नहीं ऑन है, ठीक है। बाकी करिए कि तुक्का मार रहे हैं, है ना, तुक्का हम नहीं मारते, तुक्का तू लोग आंसर मारते हो, ठीक है। देख रहे हो बहत्तर ठोकले आंसर, देखिए डेढ़ सौ आ गए। भाई इस्लाम भाई डेढ़ सौ कहाँ से आवेगा हैं? देखिए मंगरुआ अपना ससुराल 18 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से जाता है और वापस 12 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से आता है। पूरी यात्रा में उसे कुल पांच घंटे का समय लगता है। तो ज्ञात करें कि उसके घर से ससुराल की दूरी कितनी है। घर से ससुराल की दूरी कितनी है ये आपसे पूछा है। घर से ससुराल की दूरी कितनी है। <clears throat> तो देखिए सबसे पहले तो हम लोग क्या निकालेंगे sir, average speed. Average speed बराबर क्या होता है, तो आप कहेंगे दो गुना चालों का गुणनफल अठारह गुना बारह अपॉन चालों का योगफल अठारह बारह कितना, तो तीस। समझ गए ना, अठारह बारह तीस। अब कहता है कि पूरी यात्रा में उसे कुल पांच घंटे का समय लगता है, तो ये तो एवरेज स्पीड हो गया। अब टाइम है हमारा कितना, तो पांच घंटा। अब यहां से इसको सोल्व करिए, यहां से इसको सोल्व करिए, तो आप कहेंगे महाराज पांच छक्के तीस, और छह दूनी के बारह, अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस दूनी बहत्तर, बहत्तर किलोमीटर। ये जो बहत्तर किलोमीटर है वो मंगरुआ का क्या हुआ, बहत्तर किलोमीटर जो आंसर आया वो क्या आया, आती जाती मिला के बहत्तर, आती जाती मिला के बहत्तर। मंगरुआ मांगा रामावतार भैया से मोटरसाइकिल, ए भैया मोटरसाइकिल दाना आवे तनी ससुराल से, भैयो बड़ा तेज मोटरसाइकिल देलन एकदम मीटर जीरो करके कि जो बेटा, ठीक ना। अब बेटा मंगरुआ ससुराल गया, ससुराल से आया, राम अवतार भैया कहते एगो जादू देखावे तोरा, तो हाँ हम बतावे तोर ससुराल कितना दूर है, तो हाँ बताइए तो जरा। तो अच्छा ही बताओ खाली हमरा कि तू मोटरसाइकिल ले न हल तो कोई साला उला मंगल थू हल, जैसे जब जा थी जीजाजी ना मोटरसाइकिल से ससुराल तो कई गो साला आवा थी कितनी मोटरसाइकिल बाद देहू तो आवा लेटरिंग करके, ठीक है ना। तो कई गो मिला थी औसन साला कि कुछ बोले मोटरसाइकिल मांग के चल जिथू लेटरिंग करे अहरा पर दने, ठीक है ना, झूठो के। तो औसन कोई हल तू हो तो ना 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 हम तो गेलियो भैया एकदम लॉक कर दिलियो गाड़ी, ओकर बाद फिर कोची बोला है अभी घड़ी खोला लियो है। तब भैया कहते हैं कि देखो आती जाती मिला के तुम्हारा चला है कितना, तो बहत्तर किलोमीटर, ऐती जैती मिला के चला है बहत्तर, तो एक पीठ का दूरी कितना, मैंने मंगरुआ द्वारा तय की गई दूरी बहत्तर है साहब, लेकिन कोई पूछेगा कि मंगरू तुम्हारा ससुराल कितना दूर है, तो वो कोची कहेगा कि बहत्तर का आधे ना कहेगा जी, बहत्तर का आधा कितना, तो आप कहेंगे ससुराल कितना दूर है, तो छत्तीस किलोमीटर है। ससुराल कितना दूर है, तो छत्तीस किलोमीटर है, है ना। तो छत्तीस किलोमीटर आपके सवाल का क्या हो जाएगा सर, उत्तर हो जाएगा। समझ में आ गया सभी को? किसी को कोई दिक्कत नहीं होना चाहिए, किसी को कोई दिक्कत तो नहीं होना चाहिए। अब ऐसे नहीं होता है, अब ऐसे नहीं होता। क्या बात करते हैं सुशील जी, हमरे साथ होता है, हमरे साथ होता है, हम क्या कहें आपको हम, ठीक है, हम दूसरा पे थोड़ी ना कहानी बनाते हैं यार, अपने पर जो बीतता है उसी को आप बीती हम आपको सुनाते हैं, ठीक है। इसीलिए हम हम उतने भर पेट्रोल लेके जाते हैं कि जितना माने गए और जितना दूर में नियरेस्ट पेट्रोल टंकी पहुँच जाएँगे उतने पेट्रोल लेके जाते हैं, ज्यादा ले ही के नहीं जाते हैं, ठीक है ना। ठीक है, आई सब हम पीठ पीछे नहीं बोलते हैं, देख रहे हो, अब हम नहीं दिखावेंगे, रहने दो, ठीक है। <laughs> पीठ पीछे नहीं बोलते हैं, रहने दो। अगला सवाल पे आओ, ठीक है ना। <clears throat> हाँ, अगला सवाल कहता है कि एक व्यक्ति अपनी गति में तिरासी दशमलव थ्री थ्री परसेंट की वृद्धि करता है, तिरासी दशमलव थ्री थ्री परसेंट की वृद्धि करता है और उसे गंतव्य तक पहुँचने में लगने वाले समय में कितने प्रतिशत की कमी होगी, ये आपसे पूछा है। गंतव्य तक पहुँचने में कितने प्रतिशत की कमी होगी, <clears throat> आ, ये आपसे पूछा है। सर आपका साला भी देख रहा होगा, हमारा साला नहीं देख रहा है, लेकिन हमारे ससुराल के दू दू गो आदमी एकरा में पढ़ रहा है, ठीक है, नाम नहीं लेंगे, ठीक है ना, <laughs> नाम नहीं लेंगे, तो इनडायरेक्टली हम सुना रहे हैं, वो जाके कह देगा, ठीक है, इनडायरेक्टली सुना रहे हैं, जाके कह देगा, दू दू गो आदमी ससुराल का इसमें पढ़ रहा है, क्या कीजिएगा। तो कहता है कि स्पीड जो है eighty three point three three percent बढ़ा देता है, तो उसे गंतव्य तक पहुँचने में लगने वाले समय में कमी क्या होगी, कितने प्रतिशत की कमी होगी। अब यहाँ पे आप लोग को ये कमेंट करके बताना है कि sir 83.33 percent is equal to कितना फ्रैक्शन होगा। कहाँ के लोग बोतलवा रे, हाँ यहाँ हो। 83.33 परसेंट की आ, बराबर क्या फ्रैक्शन होगा, गलती नहीं बताइएगा, ठीक है ना, तो बोतले बोतले आज डंगाएँगे, ठीक है ना, ठीक है।
देखिए मन तो मिश्रा जी, आप तो सही में एकदम मिश्रा हैं, ठीक है, एकदम सही में प्योर पाणे जी हैं आप एकदम, ठीक है। हम बोलली के रे एकरा पर फ्रैक्शन में बदल रे, तो का लिखल के है ए आठ थ्री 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 अब बट्टा के एक हजार कर दिल के, बाप रे बाप, बहुत तेज गर्दा उड़ा देते हैं आप भी जी एकदम, ठीक है। सात बटा आठ का रहा है, दस बटा बारह, ठीक है, पांच बटा छह। बताइए ऐसे काम चलेगा, ऐसे काम चलेगा। आप देखिए क्रॉस क्वेश्चन करते हैं आपका स्पीड खत्म हो जाता है, है ना। क्रॉस क्वेश्चन किए तो आपका स्पीड खत्म हो गया, ऐसे कैसे काम चलेगा बताइए। ये सब हम बोले थे कि परसेंटेज से फ्रैक्शन, फ्रैक्शन से परसेंट, एक जहां पढ़ते हैं जहां सोते हैं चिपका दीजिए, सुबह शाम देखिए फूलों सा चेहरा तेरा, है ना। कैसे नहीं ध्यान में आवेगा जी, तो सब करवे नहीं करिएगा। बीएड के लिए हैं, सीटेट पास हैं, ठीक है। अच्छा एक बात पूछे, <laughs> नहीं पूछेंगे, बाप रहे दो, कितना गलियाएगा हमको, ठीक है। 8.33% मतलब क्या होता है, पांच बटा छह होता है। क्या होता है, पांच बटा छह होता है। <laughs> यानी पहले स्पीड कितना था, पहले स्पीड छह था, आज स्पीड कितना है, तो आज स्पीड पांच बढ़ गया, मतलब ग्यारह हो गया। तो ये क्या है बाबू, तो ये स्पीड का अनुपात है। यहां से हम लोग टाइम का अनुपात निकालेंगे, तो टाइम का अनुपात क्या हो जाएगा, स्पीड का इनवर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा। स्पीड का इनवर्सली प्रोपोर्शनल मतलब ग्यारह रेशियो कितना, तो छह। यानी पहले समय लगता था छह और आज समय लगता, सॉरी पहले समय लगता था ग्यारह, आज समय लगता है छह, तो समय में कितने की कमी हो गई, तो पांच की। कहां से सर, तो ग्यारह से। कितना प्रतिशत, तो इंटू का हंड्रेड। अब पांच बटा ग्यारह है तो पांच बटा ग्यारह है मतलब क्या हो जाएगा, forty five point four five percent. Forty five point four five percent आपके सवाल का उत्तर। Forty five point four percent, four five percent आपके सवाल का क्या हो जाएगा, उत्तर हो जाएगा। क्लियर है, किसी को कोई दिक्कत नहीं। अब कर ले सर आज बहुत हैप्पी हैं, मतलब हर चीज में नजर लगाता है सब, हर चीज में नजर लगाता है। कहियो खुशे रही नहीं देखा, कहियो कहेगा पता ना कौची लग चिड़ियाल रहते हैं, क्या है नहीं है, गजबे है, कहियो खुश नहीं, इतना नजर मत लगाइए जी, ठीक है। <laughs> आंसर कितना हो जाएगा, forty five point four five percent. <clears throat> चलिए एगो देखो फिर बोर्ड आया है, कौची लिख रहा है रे, H C F, H C F, H C F हो जाएगा, काहे परेशान है, परेशान काहे होते हैं महाराज, टेंशन नहीं लीजिए।
समझ में कैसे आतवा जब तोरा परसेंटेज से फ्रैक्शन कन्वर्ट करे ना आइलो तो समझ में कैसे आतो है? परसेंट पहले परसेंटेज के वीडियो जाके देख, तब समझ में आतो, ऐसे ना समझ में आतो। हैं? कहते कहते आदत से लाचार हो गई है। कह रहा है कि मेहुल अपनी समान गति से पांच बटा आठ गति से चलकर, मेहुल अपने समान गति से पांच बटा आठ गति से चलकर अपने कार्यालय पहुंचने में 45 मिनट की देरी करता है, 45 मिनट की देरी करता है, ठीक है। तो उसके द्वारा अपने घर और कार्यालय के बीच की दूरी को तय करने में लगने वाला सामान्य समय ज्ञात कीजिए। जनरली कितना समय लगता है ये आपसे पूछा है। तो देखिएगा पांच बटा आठ गति से यात्रा करता है, पांच बटा आठ गति से यात्रा करता है, यानी पहले चलता था जनरली वो आ, उसका जो मेहुल का स्पीड था वो आठ हुआ करता था। आज कुछ टेंशन में होगा बेचारा, ठीक है ना। आ, आज उसका जो स्पीड है वो क्या हो गया है सर, तो पांच हो गया है। किसी कारण बस बेचारा पांच के स्पीड से आज चला है। तो ये स्पीड का अनुपात है, ठीक है। तो स्पीड का इनवर्सली प्रोपोर्शनल क्या होता है सर, तो टाइम होता है, टाइम होता है। तो टाइम का जो अनुपात हो जाएगा, <clears throat> time का जो अनुपात हो जाएगा वो क्या हो जाएगा सर, पांच रेशियो आठ हो जाएगा, स्पीड का इनवर्सली प्रोपोर्शनल। यानी जनरली मेहुल को पांच समय लगता था पहले, और आज कितना समय लगा है, तो आठ समय लगा है। आज कितना समय लगा है, तो आठ समय लगा है। तो कितना लेट हो गया मेहुल ऑफिस पहुंचने में, तो तीन। अब भौजी कह रही है कि हमको फोन आया है कि आज आप ऑफिस 45 मिनट लेट पहुंचे हैं। लीजिए, ये एगो अलग अलगे कलह तैयार हो गया घर में। भौजी कह रही है कि हमको फोन आया है कि आज 45 मिनट लेट हुआ है, ठीक ना। अब भैया कह रहे हैं कि पगला गई है, तीन लेट पहुंचे हैं ना। देखिएगा, भौजी कह रही है 45 मिनट लेट है, भैया कह रहे हैं कि तीन लेट है। रात से लड़ाई चल रहा है इस बात का। अब आपसे पूछ रहा है कि सर सामान्य समय क्या है, तो पहले जो जनरली टाइम लगता था वो कितना लगता था, तो पचहत्तर, सॉरी पांच, और ये पांच की वैल्यू निकालिएगा तो पंद्रह तिया पैंतालीस और पंद्रह पचे कितना, तो आप कहेंगे पचहत्तर मिनट। पचहत्तर minute will be correct answer. पचहत्तर मिनट आपके सवाल का क्या हो जाएगा सर, उत्तर हो जाएगा। पचहत्तर मिनट आपके सवाल का उत्तर हो जाएगा। बोलिए क्लियर है सभी को? किसी को कोई दिक्कत यहां तक में नहीं होना चाहिए, किसी को कोई दिक्कत यहां तक में नहीं होना चाहिए, ठीक है। <clears throat> अच्छा ये बता दीजिए कि सर 120 प्रश्नों का परीक्षा होना है, 120 क्वेश्चन का, इसमें पचासी से नब्बे अगर आप लोग सेट मार रहे हैं तो पचासी से नब्बे सही कितने लोगों का हो रहा है? पचासी से नब्बे सही कितने लोगों का हो रहा है? सेट मार रहे होंगे ना, कोई ना कोई तो सेट मार ही रहे होंगे। बाज़ार में बहुत तरह का चकचुक किताब आया हुआ है, ठीक है ना। अरे बहुत तरह का सेट मिल जाएगा, जाइए ना पटना में, दुनिया भर के सेट मिलेगा, सगरो Bihar सिंच के सटल है। तो देखिए भैया जी, हम आपको बता दें, हम आपको बता दें कि अगर आपको डिफरेंट फ्रॉम अदर्स भागना है तो भैया जी अगर रिज़ल्ट लेना है तो देखिए दो सिचुएशन है। अगर पेपर में धांधली वांधली नहीं हुआ, मतलब सेटर बेटर काम नहीं किया, सेटिंग बेटिंग नहीं हुआ, तब आपका जो कट ऑफ़ गिरना है वो 75 से 80 के बीच में गिरना है सर। ये सिविल कोर्ट की, सॉरी सिविल कोर्ट कर रहे हैं, कोची कहते हैं उसको, आप प्राथमिक शिक्षक की बात कर रहे हैं, ये जनरल की हम बात कर रहे हैं, 75 से 80 के बीच में कट ऑफ़ गिरेगा, 75 से 80 के बीच में कट ऑफ़ आपका क्या होगा सर, गिरेगा, ठीक है। 75 से 80 के बीच में कट ऑफ़ आपका गिरने वाला है। लेकिन अगर जो है कि पेपर जो है कि अगर धांधली वांधली होता है, सेटिंग अगर होता है, तब इसकी कट ऑफ़ जो हो जाएगी वो हाई हो जाएगी, इसकी जो कट ऑफ़ हो जाएगी वो आपकी थोड़ी सी हाई हो जाएगी, समझ रहे हैं। तो इस बात का अच्छा खासा ध्यान रखिएगा कि आपको हर हाल में, हर सिचुएशन में तैयार रहना है, हर सिचुएशन में अपने को तैयार रहना है। और एटलीस्ट तो आपको नब्बे, नब्बे का टारगेट लेके चलिए, नब्बे प्लस का टारगेट लेके चलिए, तभी काम हो पाएगा, तभी काम हो पाएगा। अगर नब्बे प्लस टारगेट नहीं लेते हैं सर तो मामला जो है वो गड़बड़ा जाएगा, मामला जो है वो गड़बड़ा जाएगा, ठीक है ना। तो हर सिचुएशन में लड़ने के लिए तैयार रहिए, सेटर का सेटिंग बजा देंगे एक बार, ठीक है ना। तो नब्बे प्लस तैयार रहिए एकदम, ठीक है ना। और ये आना चाहिए, नब्बे है ये कोई चीज है, मैथ्स है, रीजनिंग है, तो ये तो हंड्रेड परसेंट श्योर है, हंड्रेड परसेंट श्योर है, हंड्रेड बटा हंड्रेड मिलेगा, मतलब हंड्रेड परसेंट मार्क्स आपको मैथ्स रीजनिंग में जा रहा है, ठीक है। रह गई बात जीके जीएस, तो मेहनत कर लीजिए ना साहब। और ये बीपीएससी है साहब, अब बीपीएससी तो जीके जीएस के लिए जाना जाता है, समझ रहे ना, जीके जीएस के लिए जाना जाता है।
तो ध्यान रखिएगा सर, जीके जीएस पे फोकस करिए, जितना हो सके मैक्सिमम मैक्सिमम फोकस करने का प्रयास करिए जीके जीएस पे, ठीक है जी। <clears throat> चलिए देखिए, ख्वाहिशों से नहीं गिरते फूल झोली में, वक्त की साख को है दोस्त हिलाना होगा, है ना। फलना नहीं हुआ है, फलना नहीं हुआ है, रोना रोने से नहीं होगा, नहीं हुआ है तो नहीं आवेगा नंबर हमार, वो सब छोड़ दीजिए, सेकेंडरी मैटर है। क्या कीजिएगा, अगर पूरे परिवार में ऐसे तो उसका सोल्यूशन चालू है, दो दो घंटे की क्लास आपकी चल रही है, उसका तो सोल्यूशन चालू है, लेकिन अगर परिवार में एक लोग पीछे रह रहे हैं तो उसके पीछे रहने का रोना नहीं ना रोएँगे जी, कि उसको भी खींच खाच के आगे बढ़ाएँगे, हमको आगे निकलना ना है, वो सब मत सोचिए, ठीक है ना। ठीक है, आप ऐसा सौ क्वेश्चन दीजिए जो एग्ज़ाम में आ जाए, हम मतलब हम ही सेटर ही आए, फंसा देवे तू हमने हमरा के, ठीक ना। यहाँ सवाल पे आ जाओ, सवाल पे आ जाओ। सवाल क्या कर रहा है, कहता है एक आदमी पाँच किलोमीटर पर आवर के स्पीड से कार्यालय जाता है तो सात मिनट देरी से पहुँचता है, लेकिन जब वही व्यक्ति छह किलोमीटर पर आवर के स्पीड से कार्यालय जाता है तो पाँच मिनट पहले पहुँचता है। तो आपसे पूछा है कि घर से कार्यालय के बीच की दूरी क्या है, ठीक है ना, घर से कार्यालय के बीच की दूरी क्या है, ये आपसे पूछा है कि घर से कार्यालय के बीच की दूरी क्या हो जाएगी। <laughs> देखिए कर ले, साइंस का क्लास नहीं हो रहा है, साइंस का क्लास दो दिन से हो रहा है, दो दो घंटा हो रहा है, ठीक है। अब मैडम नहीं पढ़ा रहे हैं, वो सर पढ़ा रहे हैं, ठीक है, <clears throat> तो मन चाप के पढ़ लीजिए। अब यहाँ पे आंसर करिए, क्या होगा इसका आंसर। पाँच के स्पीड से जाता है आ, तो सात मिनट लेट पहुँचता है, और जब वही व्यक्ति छह किलोमीटर पर आवर के स्पीड से जाता है तो पाँच मिनट पहले पहुँचता है। तो घर और कार्यालय के बीच की दूरी ज्ञात करिए। अरे बाबू, तुम ही पढ़ने के लिए मोबाइल लिया है, मम्मा तुमको मोबाइल देके चल गई। <laughs> क्या करे, बड़ा कष्ट है, इधर इधर पढ़ना भी है, उधर सास ससुर का सेवा भी करना है। बेचारी लगता है खाना उना निकाले गई है, ठीक है। अब उतरुआ के दे दिए मोबाइल, है ना, गजब। चलिए <clears throat> तो देखिए सर, यहाँ पे क्या करेंगे, शॉर्टकट कर दें या कॉन्सेप्ट कर दें, शॉर्टकट कर दें या कॉन्सेप्ट कर दें।
हाँ हाँ हम जानते थे दोनों मजा लेगा, हम समझ रहे हैं, ठीक है ना, हम जानते हैं, है ना। बोलना गुनाह कर देता है रे बापा, बोलना गुनाह कर देता है। चलिए, तो ये घर है सर और ये कार्यालय है, इसके बीच की दूरी सपोज एक्स किलोमीटर है, ठीक है ना, एक्स किलोमीटर है। जब इसी एक्स किलोमीटर को हम पांच के स्पीड से ट्रेवल करते हैं तो सात मिनट लेट पहुंचते हैं, सात मिनट लेट पहुंचते हैं, सात मिनट क्या पहुंचते हैं साहब, लेट पहुंचते हैं। तो देखिएगा सात मिनट लेट पहुंचते हैं तो देखिए सिंपली अगर हम बात करें तो हमारा क्लास स्टार्ट करने का जो टाइम है वो नौ पीएम है, नौ पीएम है। लेकिन आज हम पांच के स्पीड से आए हैं तो क्लास स्टार्ट किए नौ बज के कितना मिनट पर, तो नौ बज के सात मिनट पर स्टार्ट किए हैं, नौ बज के सात मिनट पर स्टार्ट किए हैं। अब परवेज जी हैं कि हल्ला करने लगे, क्या रे ये तो हमेशा होते रहता है, डेली लेटे होता है, क्लास फलना होता है, दिस होता है, दैट होता है, ठीक है। तो सात मिनट लेट हो गया भैया जी। लेकिन हमको मैनेजमेंट को दिखाना क्या है कि एक्चुअल टाइम दिखाना है, एक्चुअल टाइम दिखाना है। तो एक्चुअल टाइम दिखाना है तो हम क्या करेंगे, नौ बजे हम कहेंगे भैया नौ बजे स्टार्ट किए थे, भले हम स्टार्ट किए नौ सात में, नौ बजे स्टार्ट किए, तो हम क्या करेंगे कि सर सात मिनट कम बोलेंगे, सात मिनट कम करके बोलेंगे, एक्चुअल जो स्टार्ट हुआ उससे सात मिनट कम करके बोलेंगे। तो सात मिनट, अब मिनट को किसमें बदलेंगे, घंटा में बदलेंगे, तो साठ से भागा दे देंगे, काहे कि एक्स किलोमीटर हम माने हैं, यहाँ स्पीड भी किलोमीटर पर आवर में है, आई मिनट में है तो मिनट में तो इसको घंटा में बदलेंगे, ठीक है ना। चलिए अब कहता है कि अगला दिन जब वही व्यक्ति छह के स्पीड से ट्रेवल करता है, जब अगला दिन वही व्यक्ति इसी एक्स किलोमीटर को जब छह के स्पीड से ट्रेवल करता है तो पांच मिनट पहले पहुंच जाता है, तो पांच मिनट पहले पहुंच जाता है, ठीक है ना, पांच मिनट पहले पहुंच जाता है। यानी एक दिन क्लास स्टार्ट कर दिए आठ बज के पचपन मिनट पर, आठ बज के पचपन मिनट में चालू करके बैठल है। अब लड़कन एंट्री लिया, कर रहा है सर ऑडियो का समस्या है, वीडियो का समस्या है, ऑडियो का समस्या है, वीडियो का समस्या है। वो क्यों होता है, बिफोर स्टार्ट करने पर होता है, ठीक है ना। तो आठ पचपने में स्टार्ट कर दिए, लेकिन हमको मैनेजमेंट को कहना नहीं हम ऑन टाइम स्टार्ट किए हैं, तो हम क्या करेंगे, पांच मिनट बढ़ा के बोलेंगे, तो मिनट को बदलेंगे घंटा में, मिनट को बदलेंगे घंटा में। तो ये आपका एक्चुअल टाइम है और ये भी आपका एक्चुअल टाइम है, दोनों को कर देंगे बराबर, दोनों को कर देंगे बराबर, और यहां से निकालेंगे एक्स का मान, ये आपका हो जाएगा उत्तर। यहां से निकालेंगे एक्स का मान और ये आपका हो जाएगा क्या सर, तो उत्तर हो जाएगा। ये आपका क्या हो जाएगा श्रीमान, तो उत्तर हो जाएगा। बोलिए क्लियर है सभी को? यहां से सोल्व करेंगे, एक्स का मान निकालेंगे, ये उत्तर हो जाएगा। ये कंसेप्ट है।
रह जाती है मैटर साहब जुगाड़ की कि जुगाड़ क्या होगा सर? जुगाड़ क्या होगा? तो सबसे पहले तो हम लोग क्या करेंगे? चालों का गुणनफल। तो चालों का गुणनफल पाँच गुना छह और चालों का अंतर तो चालों का अंतर कितना? तो एक। अब यहाँ पे चालों का अंतर जाएगा। क्यों जाएगा? क्योंकि देखिए, घर से ऑफ़िस डेली आपका आना जाना है, लेकिन कभी आप पहले पहुँचते हैं और कभी आप लेट पहुँचते हैं, ऐसा क्यों होता है? कभी आप पहले पहुँच रहे हो साहब और कभी आप लेट पहुँच रहे हो, ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि आपके स्पीड में अंतर है। डिस्टेंस तो आपका फिक्स है, डिस्टेंस फिक्स है, लेकिन कभी लेट हो रहा है कभी पहले हो रहा है, ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि आपके स्पीड में क्या है सर? अंतर है। कितने का अंतर है भैया जी? तो एक का अंतर है। अब यहाँ पे देखिए कि सर एक बार सात मिनट लेट है और एक बार पाँच मिनट पहले है। सात मिनट लेट और पाँच मिनट पहले, ये क्यों है सर? तो सात और पाँच कितना हो जाएगा? बारह मिनट। मिनट को बदलेंगे घंटा में। अब ध्यान से यहाँ पे समझिएगा, अगर लेट लेट कॉम्बिनेशन रहेगा, पहले भी लेट बाद में भी लेट, तो आप क्या करिएगा? घटा दीजिएगा। अगर बिफोर बिफोर कॉम्बिनेशन रहेगा कि यहाँ सात मिनट पहले है, यहाँ पाँच मिनट पहले है, बिफोर बिफोर कॉम्बिनेशन रहेगा तो भी आप क्या करेंगे? घटा देंगे। अगर लेट बिफोर मतलब अपोजिट कॉम्बिनेशन रहेगा तब आप क्या कर दीजिएगा सर? जोड़ दीजिएगा। अपोजिट कॉम्बिनेशन रहेगा तब आप क्या कर देंगे साहब? जोड़ देंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पे देख पा रहे हैं एक बार सात मिनट लेट है, एक बार पाँच मिनट पहले है, अपोजिट कॉम्बिनेशन है, तो सात और पाँच कितना? तो बारह मिनट। मिनट बारह मिनट अपोजिट कॉम्बिनेशन है तो जोड़ देंगे, मिनट में है तो इसको घंटा में बदल देंगे। अब बाकी काटा पीटी कर लीजिए, तो पाँच छह के तीस, तीन दूनी के साठ, और छह से छह दूनी के बारह, तो घर से ऑफ़िस के बीच की दूरी कितनी? तो आप कहेंगे छह किलोमीटर। <clears throat> घर से ऑफ़िस के बीच की दूरी कितनी? तो आप कहेंगे श्रीमान छह किलोमीटर। तो आप जैसे बनाना है वैसे बना सकते हैं, बेटर बेटर होगा कि आप ऐसे लिख के चलिए। फार्मूला लिख दीजिए ना, आई माधवी जी बी एड के लिए हैं आप महाराज, लिखिए ना, लिखिए। कौची किया मास्टर बात, तो चालों का गुणनफल बट्टा चालों का अंतर आई इंटू का टाइम, तो खुद तैयार कर लेंगे फार्मूला महाराज। अब अपने से तैयार करिएगा, अपने लैंग्वेज में तैयार करिएगा तो जल्दी याद रहेगा, ठीक है। अपने लैंग्वेज में तैयार करिएगा तो जल्दी याद रहेगा, ठीक है। बढ़े हैं आगे। कहता है ए बी सी के कार के स्पीड में आ, कार के स्पीड में दो रेशियो चार रेशियो पाँच का अनुपात है। सैटरडे को हो जाएगा मनीष जी, सैटरडे को हो जाएगा, सैटरडे को कर लेंगे, ठीक है ना, सैटरडे को कर लेंगे। आ, आपका डाउट है, परवेज जी का डाउट है, सैटरडे को कर लेंगे।
ठीक है? कहता है ए बी सी के स्पीड में अनुपात जो है वो दो रेशियो चार रेशियो पाँच का है। ए बी और सी के स्पीड में जो अनुपात है वो दो रेशियो चार रेशियो पाँच का है। यदि सी एक निश्चित दूरी को तय करने में 28 मिनट का समय लेता है, सी जो है वो एक निश्चित दूरी को तय करने में 28 मिनट का समय लेता है तो ए द्वारा उसी दूरी को तय करने में लिया गया समय ज्ञात कीजिए। ए द्वारा उसी दूरी को तय करने में लिया गया समय ज्ञात कीजिए। तो देखिएगा सर, ये ए है, ये बी है और ये सी है। इसके स्पीड में अनुपात दो रेशियो चार रेशियो पाँच का है। स्पीड में जो अनुपात है वो दो रेशियो चार रेशियो पाँच का है। कहता है सी एक निश्चित दूरी को 28 मिनट में तय करता है। सी जो है वो एक निश्चित दूरी को 28 मिनट में ट्रेवल करता है। तो सी की स्पीड कितनी है तो आप कहेंगे पाँच है। अब ये पाँच के स्पीड से किसी डिस्टेंस को 28 मिनट में ट्रेवल किया, यानी 28 पच्चीस चाल से, यानी जो डिस्टेंस है वो 140 किलोमीटर का है। अब कहता है इतनी ही दूरी को अगर ए को तय करने के लिए दिया जाए कि ए तुम जाओ तो कितना समय में जाएगा, तो ए का स्पीड कितना है तो आप कहेंगे दो है। दो से भागा दे देंगे तो चौदह, चौदह पच्चीस कितना, तो आप कहेंगे सत्तर। सत्तर आपके सवाल का उत्तर। किसी को कोई दिक्कत? किसी को कोई दिक्कत बोलिए जल्दी। नहीं, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए अगला सवाल। कहता है एक आदमी ने सुबह चार बजे चार बजे साठ किलोमीटर पर आवर के स्पीड से एक कार चुराई और कार मालिक द्वारा उसका पीछा, झुमका वाला सवाल नहीं है। चलिए, कहता है कि चार बजे सुबह एक चोर, एक चोर है जो एक कार चुराता है और कार चुरा के साठ किलोमीटर पर आवर के स्पीड से क्या हो जाता है सर, भाग जाता है। ठीक है ना, साठ किलोमीटर पर आवर के स्पीड से भाग जाता है। कार मालिक द्वारा उसका पीछा 105 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से सुबह सात बजे किया जाता है। तो वो किस समय चोर को पकड़ेगा, बताइए जरा सा।
ये सब तो सिंपल सा सवाल है, अपने ऊपर सोच के बनाइए ना जी कि हमरे मतलब कि कार चोरी हो गया, ऐसे ऐसे बात है, इतना के स्पीड से भागा है, हम उसका पीछा कर रहे हैं, कब पकड़ाएगा, खुदे सोचिए एकदम, है ना। तो सोचना है, कुछ करना है। हालाँकि सवाल है गलत सेट हुआ है, हम इसमें बनाए थे कि रामावतार जी सुबह चार बजे झुमका चुरा कर भाग जाते हैं, वो सवाल इसलिए हम रखे थे ताकि आप लोग जल्दी लोड लेते, लेकिन इसे दूसरा चलाया, दूसरा चलाया, वो सवाल नहीं आया। माने यही था, एकरे में लैंग्वेज बदलल था, वो चार बजे सुबह झुमका चुरा के भागे थे, ठीक है, <laughs> समझ रहे ना। ये वो कर रहा है नौ बजे, वो कर रहा है दस बजे, वो कर रहा है ग्यारह बजे, कोई कह दे कि धरेवे नहीं करेगा। <laughs> तो देखिए कह रहा है कि सर 60 किलोमीटर पर आवर के स्पीड से कार चुराकर भागता है, कितने बजे? सुबह चार बजे। कार मालिक जागता है सात बजे, यानी तीन घंटा तक एकदम निफिकिर होके चोर भागा है। साठ के स्पीड से तीन घंटा तक के चोर निफिकिर होके भाग गया, यानी कितना, साठ या एक सौ अस्सी किलोमीटर चोर आगे निकल चुका है। एक सौ अस्सी किलोमीटर <clears throat> आ, चोर जो है वो निकल चुका है। अब देखिए कि आ, चोरवा भाग रहा है साठ के स्पीड से, अब मालिक पीछा कर रहा है एक सौ पांच के स्पीड से। अब देखिए सेम डायरेक्शन में आ, पीछा करेगा तभी तो चोर पकड़ाएगा, सेम डायरेक्शन में पीछा करेगा तभी तो चोर पकड़ाएगा। आप कहेंगे जी। तो चार बजे चार बजे भागा था चोर गाड़ी लेके, तो साठ या एक सौ अस्सी। सात बजे के बाद देखिए तो चोर भाग रहा है साठ के स्पीड से जान परान देके, पुलिस आ, मालिक उसका पीछा कर रहा है एक सौ पांच के स्पीड से, तो चोर का साठ मालिक का साठ तो बैलेंस। दिन प्रतिदिन मालिक करीब आते जा रहा है, क्योंकि मालिक का स्पीड चोर से कितना ज्यादा है, मालिक का स्पीड चोर से कितना ज्यादा है, तो आप कहेंगे सर पैंतालीस किलोमीटर। लेकिन पकड़ने में समय लग रहा है क्योंकि मालिक चोर, चोर मालिक से कितना आगे है, तो एक सौ अस्सी किलोमीटर। अब ये एक सौ अस्सी किलोमीटर के डिस्टेंस को 45 के स्पीड से ट्रेवल करने में जितना समय लगेगा उतने समय में चोर क्या हो जाएगा सर, पकड़ाएगा। अगर आपसे पूछेगा कि कितने घंटे के बाद चोर पकड़ाएगा जी, तो आप कहिएगा सर चार घंटे के बाद पकड़ाएगा। कितने समय, कितने, किस समय चोर को पकड़ेगा, तो सात बजे से पीछा शुरू हुआ है, चार घंटे के बाद पकड़ा रहा है, तो सात चार कितना बजेगा, तो ग्यारह बजेगा। और यहाँ पे भी ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन जो तैयार करेगा एएम पीएम का खेला खेल जाएगा, ठीक है ना, एएम पीएम का खेला खेल जाएगा, तो ध्यान रखिएगा एएम पीएम का खेला खेल जाएगा।
ठीक है, एएम पीएम का खेला खेल जाएगा। चलिए अच्छा, हम एगो सवाल पूछते हैं, केकरा से पूछे हैं? अच्छा, आ, आ, अंजलि कुशवाहा, अंजलि कुशवाहा उत्तर करेगी, ठीक है, और कोई नहीं करेगा। अंजलि कुशवाहा उत्तर करेगी कि एएम पीएम का फुल फॉर्म क्या होता है। एएम पीएम का फुल फॉर्म अंजलि कुशवाहा उत्तर करेगी और कोई उत्तर नहीं करेगा। एएम पीएम का फुल फॉर्म। अरे तू लोग अंजलि कुशवाहा है जी, जिससे पूछे उसको से उसको ना बोले दीजिए महाराज। हम बोले अंजलि कुशवाहा को बताना है, तो आप लोग महाराज तेने सब अंजलि कुशवाहा बन जाते हैं। बक। <coughs> चलिए कोई बात नहीं, ये आपके लेवल का नहीं है, इसको छोड़ दीजिए, ये बनाइए। अगला सवाल, अगला सवाल आपके स्क्रीन पर कहता है कि एक बंदर एक चिकने खंभे पर पहले मिनट में 10 मीटर ऊपर चढ़ता है, जबकि अगले मिनट में 10 मीटर, अगले मिनट में 1 मीटर नीचे फिसल जाता है। तो ज्ञात करें कि बानवे मीटर ऊंचे खंभे पर चढ़ने में उसे कितना समय लगेगा। ठीक है ना, बानवे मीटर ऊंचे खंभे पर चढ़ने में कितना समय लगेगा, ठीक है ना। अब रहे दीजिए, ठीक है ना, अब रहे दीजिए, आंसर करी है लेकिन बाद में करी है, ठीक है, हो सकता है टाइपिंग स्पीड स्लो होगा, ठीक ना, कोई बात नहीं, ध्यान रखिए ये सब है ना, ठीक है। कहता है एक बंदर एक चिकने खंभे पर पहले मिनट में 10 मीटर ऊपर चढ़ता है और अगले मिनट में 1 मीटर नीचे फिसल जाता है, तो बानवे मीटर ऊंचे खंभे पर चढ़ने में कितना समय लगेगा। देखिए अब इसको बनाइए, इसका आंसर सही सही कौन करेगा जो बताए। तार से ताड़ी उतारे हैं, तार से ताड़ी उतारे हैं, वो लोग सही आंसर करेगा, है ना। ताड़ी को उतारे हैं तार से। देखिए 10 मिनट 20 सेकंड है, वो कर रहा है 19 मिनट, 10 मिनट 12 सेकंड आ रहा है, 11 मिनट, ओ इतना मनी ऑप्शन तैयार कर देते हैं कि बीपीएससी का तो ऐसे ही बीपीएससी लजा जाएगा जी महाराज आप लोग से।
बीपीएससी लजा जाएगा महाराज, इतना ऑप्शन तैयार कर देते हैं आप लोग। वो कह रहे उन्नीस मिनट होगा पक्का सर। चलिए आइए चढ़ाते हैं बंदर आप लोग को, ठीक है। एक बंदर पहले मिनट में क्या होता है सर, पहले मिनट में दस मीटर ऊपर चढ़ता है, दस मीटर ऊपर चढ़ता है, जबकि अगले मिनट में, अगले मिनट में वह दो मीटर नीचे क्या हो जा, दो मीटर, दो मीटर, एक मीटर, एक मीटर नीचे क्या हो जाता है सर, फिसल जाता है। तो अगर हम देखें कि सर दो मिनट में तय की गई दूरी कितनी हो जाएगी, तो दो मिनट में तय की गई दूरी कितनी हो जाएगी, तो आप कहेंगे सर नौ मीटर। दो मिनट में तय की गई दूरी कितनी हो जाएगी, तो नौ मीटर हो जाएगी, ठीक है। अब हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, याद करिए एक दिन और आप इस तरह का सिचुएशन चला था जब हम लोग पाइप एंड सिस्टर्न में एक चढ़ता था, मैंने वो भरता था, एक वो खाली करता था, याद है? क्या करते हैं सबसे पहले हम लोग कि जो टारगेट अपना दिया हुआ है कि बानवे मीटर चढ़ना है, उसमें से हम लोग एक मिनट में चढ़ने वाली कैपेसिटी को क्या करते हैं, माइनस करते हैं। एक मिनट में चढ़ने वाली कैपेसिटी को क्या करते हैं साहब, माइनस करते हैं। यानी सर हमको चढ़ना कितना है, तो आप कहेंगे बेरासी मीटर। चढ़ना कितना है श्रीमान, तो आप कहेंगे साहब बेरासी मीटर चढ़ना है। चढ़ना कितना है, तो आप कहेंगे बेरासी मीटर चढ़ना है। अब ये बेरासी मीटर हम लोग जब निकालेंगे, ध्यान से सुनिएगा, पहले मिनट में दस मिनट चढ़ता है, अगले मिनट में एक मिनट फिसल गया, दो मिनट में तय की गई दूरी देख लिए, टारगेट कितना है, बानवे मीटर चढ़ना है। एक मिनट में चढ़ने वाली कैपेसिटी को माइनस करेंगे, माइनस करने के बाद देखेंगे जो डेटा अपने पास आ रहा है, जो डेटा अपने पास आ रहा है, क्या वो दो मिनट में तय की गई दूरी का कंप्लीट फोल्ड है? क्या वो दो मिनट में तय की गई दूरी का कंप्लीट फोल्ड है? यस या नॉट? आप कहेंगे नहीं। नौ नमा इक्यासी होता है, वो बेरासी है। नहीं सर, कंप्लीट फोल्ड नहीं है। तो कंप्लीट फोल्ड नहीं है तब हमको पार्ट बाय पार्ट चढ़ना पड़ेगा, टेंशन नहीं है, है ना। तो सीधा सीधी देखिए टारगेट हमारा बानवे है, तो हम मोटा मोटी नौ दाहे के पहले नब्बे चढ़ते हैं। नौ दाहे के कितना चढ़ गया, नब्बे मीटर। तो ये कितना गुना हुआ, तो आप कहेंगे सर दस गुना। तो हम भी क्या करेंगे सर, तो दस गुना। तो दो दाहे के कितना, तो आप कहेंगे बीस मिनट। बीस मिनट में चढ़ गया कितना, तो नब्बे मीटर। बीस मिनट में चढ़ गया कितना, तो नब्बे मीटर। अब हमको दो मीटर और चढ़ना है, काहे कि टारगेट बानवे का है, अभी नब्बे ही चढ़े हैं। अब देखिए कि सर <clears throat> दस मीटर चढ़ने में हम लोग एक मिनट का समय लेते हैं। दस मीटर चढ़ने में बंदर जो है वो एक मिनट का समय लेता है, तो एक मीटर चढ़ने में कितना लेगा, तो आप कहेंगे एक बटा दस मिनट। तो दो मीटर चढ़ने में कितना समय लेगा, तो आप कहेंगे दो बटा दस मिनट, और दो बटा दस मतलब एक बटा पांच मिनट, आप कहेंगे यस।
तो टोटल समय कितना लग जाएगा? तो 20 मिनट इधर लगा है और एक बटा पाँच मिनट इधर लगा है, यानी 20 सही एक बटा पाँच मिनट आपके सवाल का उत्तर हो जाएगा। 20 सही एक बटा पाँच मिनट आपके सवाल का क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा। ठीक है ना? 20 सही एक बटा पाँच मिनट सबसे पहले फरोग अहमद जी का आया था उत्तर सही उत्तर, ठीक है ना? ठीक है तो 20 सही एक बटा पाँच मिनट आपके सवाल का उत्तर बनेगा। जिसको 20 मिनट 12 सेकंड भी आप कह सकते हो 20 मिनट 12 सेकंड भी आप लोग कह सकते हो। क्लियर है किसी को कोई दिक्कत यहाँ तक में नहीं होना चाहिए। लेकिन अब यहाँ पे सिचुएशन है कि सर अगर सर ये दो मिनट में ये जो आप पहले मिनट में चढ़ने वाली कैपेसिटी को जब आप माइनस करते हो तो यहाँ पे अगर जो डेटा आता है क्या वो दो मिनट में तय की गई दूरी का कंप्लीट फोल्ड हो गया तो? तो है ना? अब तो क्या होगा? तो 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 आपको नेक्स्ट एपिसोड में क्लियर होगा। अब यहाँ पे है कि सर 10 मीटर क्यों घटाते हैं? तो कभी-कभी ऐसा सिचुएशन ऐसे बॉर्डर लाइन पे जैसे मान लिया जाए कि सर मान लीजिए कि ऐसे बॉर्डर लाइन पे आप हैं कि सर मान लीजिए कि पहले मिनट में आप माने दो मिनट में ये नौ माने कुल मिला के अगर मान लो कि अपने को चढ़ना है अपने को आ, ये कल क्लियर कर देंगे कि क्यों क्यों ये करते हैं। क्यों क्लियर कर या फिर क्लियर कर दो ना तो ये सब पगला देगा। अगला सवाल यहाँ पे है तो अपना क्लियर हो जाएगा, यहाँ पे क्लियर हो जाएगा, रहन दो, यहाँ पे क्लियर कर देते हैं। कहता है एक बंदर एक चिकने खंबे पर पहले मिनट में 11 मीटर ऊपर चढ़ता है, अगले मिनट में दो मीटर नीचे फिसल जाता है, तो ज्ञात करें कि ज्ञात करें कि बानवे मीटर ऊँचे खंबे पर चढ़ने में उसे कितना समय लगेगा। बानवे मीटर ऊँचे खंबे पर चढ़ने में उसे कितना समय लगेगा, ये आपसे पूछ रहा है। ठीक है, देखिए क्यों वो घटाते हैं, क्या है नहीं है वो अभी हम यहाँ पे समझाते हैं, हालाँकि इसको हम कम कल चलाने वाले थे। एक मिनट में 11 मीटर ऊपर चढ़ता है सर, ठीक है, अगले मिनट में अगले मिनट में वो क्या करता है, दो मीटर नीचे फिसल जाता है। तो दो मिनट में तय की गई दूरी कितनी हो गई, तो आप कहेंगे सर दो मिनट में तय की गई दूरी नौ नौ मीटर। यहाँ तक के काम किए। उसके बाद देखिए टोटल टारगेट कितने मीटर का है, तो बानवे मीटर का है। एक मिनट में चढ़ने वाली कैपेसिटी कितनी है, ग्यारह मीटर। इसको हम लोग माइनस करेंगे, माइनस करके ये चेक करेंगे कि क्या ये दो मिनट में तय की गई दूरी का कंप्लीट फोल्ड है या नहीं। आप कहेंगे हाँ सर, नौ नौ इक्यासी।
कंप्लीट फोल्ड है। तब हम लोग टारगेट इसको बना देंगे नौ नमा इक्यासी। तो इक्यासी मीटर चढ़ने में कितना समय लगा? तो नौ नमा इक्यासी, नौ गुना, तो हम भी यहाँ पे कर देंगे नौ गुना, तो नौ दूनी कितना हो जाएगा? तो अट्ठारह मिनट हो जाएगा। अठारह मिनट में कितना हो गया सर? इक्यासी मीटर, ठीक है। अब हमको चढ़ना क्या रह गया सर? अब हमको और कितना चढ़ना रह गया? तो आप कहेंगे सर ग्यारह मीटर। तो अगला छलांग जब बंदर लगाएगा, अगला छलांग जैसी लगाएगा वो पूरा ग्यारह मीटर का छलांग लगाता है, तो ग्यारह मीटर का छलांग लगाता है, तो अगला छलांग जैसी लगाएगा अगले मिनट में, तो वो पूरा का पूरा जो है वो डेस्टिनेशन कवर कर जाएगा। तो टोटल यहाँ पे बानवे मीटर हो गया और यहाँ पे टोटल कितना हो गया? उन्नीस मिनट। अब हम आपको प्रैक्टिकली चढ़ाते हैं, प्रैक्टिकली चढ़ाते हैं। तो देखिएगा सर, <clears throat> practically चढ़ाते हैं। यहाँ दो मिनट में नौ मीटर, फिर नौ मीटर, नौ मीटर, इस तरह से पहले बना लीजिए। नौ मीटर, नौ मीटर, तीन दो पाँच, फिर नौ मीटर, छः, नौ मीटर सात, नौ मीटर आठ, नौ मीटर नौ, ठीक है। यहाँ बानवे मीटर चढ़ना है, ठीक है। अब देखिएगा सर, ध्यान से समझिएगा जिनको जो बता रहे हैं कि सर दो में एक पहले मिनट में ये ग्यारह मीटर चढ़ा, फिर दो मीटर ससर गया, अगले मिनट में दो मीटर ससर गया, यानी कुल मिला के दो मिनट में आप चढ़े कितना? तो नौ, दो मिनट में नौ, फिर अगले दो मिनट में फिर नौ, तो नौ नौ कितना हो गया? अठारह, फिर नौ तिया सत्ताईस, नौ चौके छत्तीस, नौ पचे पैंतालीस, नौ छके चौवन, नौ सते तिरसठ, नौ अट्ठी बहत्तर, नौ नमा इक्यासी, नौ नमा इक्यासी। यहाँ पे आपको सर अठारह मिनट हो गया है, अठारह मिनट हो गया है। अब अगला मिनट, अब अगला मिनट जो ये छलांग लगाएगा बंदरा, वो तो ग्यारह मीटर का लगाएगा ना, छलांग तो बेचारा ग्यारह मीटर का लगाता है, भले ससर जाए। तो जैसे ही बंदर अगला छलांग लगाता है, ये पूरे ग्यारह मीटर का लगाएगा, तो ये ग्यारह मीटर का लगाएगा तो ये तो डेस्टिनेशन पे पहुंच गया, डेस्टिनेशन पे पहुंच गया, फीता टूट गया, जहां जो रिबन लगा हुआ था वो रिबन पे पहुंच गया, फीता टूट गया, टारगेट अचीव। तो टारगेट अचीव, उसके बाद बंदर या तो पूरे ससर जाए, या तो बंदर ऐसा प्रजाति बचपन में मैडम पढ़ाती थी कि वहीं पे कुछ धर लेगा, नहीं ससरेगा, लास्ट में वो फिसलेगा नहीं, क्योंकि वहां पे कुछ ना कुछ पकड़ लेगा, या तो पूरे फिसल जाए, डजेंट मैटर, टारगेट अचीव कर लिया वो, ठीक है। तो इसीलिए हम लोग करते क्या है कि एक मिनट में चढ़ने वाली कैपेसिटी को हम लोग क्या करते हैं साहब, माइनस कर देते हैं, ठीक है। एक मिनट में चढ़ने वाली कैपेसिटी को माइनस करके हम चेक करते हैं, और ये हमेशा आपको चेक करना है। अगर एक मिनट में चढ़ने वाली कैपेसिटी का कंप्लीट फोल्ड आ गया, माने माइनस करने के बाद कंप्लीट फोल्ड आ गया, तो सवाल इजी हो जाता है। कंप्लीट फोल्ड नहीं होता है तब आप मेन टारगेट को ही रखते हैं और उसको फोल्डिंग कर करके चलते हैं, फोल्डिंग कर करके चलते हैं, ठीक है ना साहब। तो ये हो गया क्लियर। तो आज के लिए फिलहाल इतना ही रखते हैं, बाकी कुछ सवाल और है जिसको हम लोग कल लेके चलेंगे, फिर टाइम एंड डिस्टेंस के बाद ट्रेन बोट एंड स्ट्रीम पर चर्चा करेंगे।
अभी जैसे अभी जंप मारने वाला सवाल आएगा, ठीक है ना, जितने समय में कुत्ता चार जंप लगाता है, खरगोश पाँच जंप लगाता है, उसका सवाल अभी आएगा, कल आएगा, ठीक है। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना ही, अगले दिन मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट सेशन में, ठीक है। और इसके बाद आप टेंशन नहीं लीजिए, इसके बाद आपका एलसीएम एचसीएफ छोटा सा है है ना, इसके बाद जो समय लेगा वो मेंसुरेशन वगैरह टाइम लेगा, ठीक है ना, मेंसुरेशन वगैरह ये सब टाइम लेगा, ये सब अब निकल जाएगा, ठीक है ना। <clears throat> Train है, छोटा चैप्टर है, बोट एंड स्ट्रीम में आधा पौन घंटा का चैप्टर है, ठीक है ना। तो जो छोटा है, जो छोटा है, जो टाइम ले रहा है ले रहा है, ठीक है ना, बेईमानी नहीं करेंगे आपके साथ, ठीक है ना, बेईमानी नहीं करेंगे। हाँ थोड़ा सा खोपड़ी हमारा गर्म चलता है, बट बेईमानी नहीं करेंगे, कंटेंट में कटौती नहीं करेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए घर पे रहिए, पढ़ते रहिए, मुस्कुराते रहिए। Thank you, जय हिंद। और जो भी हो फीडबैक वगैरह भर दीजिएगा।